हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं। चलिए, हमारा टॉपिक चल रहा था Noun, और Noun में लास्ट लेक्चर में हमने कंप्लीट कर लिया था Noun नंबर को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Noun यूनिट। Noun यूनिट, ठीक है। यूनिट में हम देखेंगे, सबसे पहली हेडिंग बनाएंगे that is type one, type one, ठीक है। टाइप वन में हम क्या देखेंगे? डेफिनेट यूनिट, डेफिनेट यूनिट। अब डेफिनेट या फिर इनडेफिनेट का मीनिंग क्या होता है स्टूडेंट्स? डेफिनेट का मीनिंग ये होता है कि हाँ, हमें एग्जैक्ट नंबर पता है, एग्जैक्ट चीज़ पता होती है। डेफिनेट का मतलब ही है डिफाइन, डेफिनेशन, जिस चीज़ का हमें, जिसके बारे में हमें पूरी पूरी जानकारी है, पूरा सारी चीज़ें पता है। और इनडेफिनेट का मतलब क्या होता है कि जिसके बारे में हम श्योर नहीं है, या मैं बोलूँ कि जिसकी डेफिनेशन हमें कंप्लीट पता नहीं है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं डेफिनेट यूनिट की। तो इसमें स्टूडेंट मैंने कंपाउंड में आपको सिखाया था कि हमारे पास जब दो Noun आते हैं, जब दो Noun एक साथ आते हैं तो उसमें से एक तो मेन Noun का काम करता है और एक जो Noun है आपका वो किसका काम करता है स्टूडेंट्स? मॉडिफायर का काम करता है। ये मैं आपको ऑलरेडी जो है चीज़ें सिखा चुकी हूँ। तो जो डायरेक्ट आज का लेक्चर देख रहे हो, पहले अपने पहले के पूरे टॉपिक्स को कंप्लीट कर, पहले पूरे लेक्चर्स को कंप्लीट कर लेना। सबसे पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच से देखना शुरू करना, उसके बाद Noun को स्टार्ट करना, आपको चीज़ें जो हैं वो बेहतर समझ में आएंगी। तो आज का लेक्चर जो डायरेक्ट देख रहे हैं तो हो सकता है कि उन्हें ये चीज़ें ना समझ में आए, तो अपने पहले के लेक्चर्स जरूर कंप्लीट कर लेना। तो ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ। तो मॉडिफायर, एक Noun जो है वो मॉडिफायर का काम करता है और उसे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव भी कह सकते हैं कि एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और एडजेक्टिव का काम कर रहा है दैट मीन्स कि ये जो हमारा मेन Noun है इसमें मीनिंग ऐड कर रहा होगा। इसके अलावा हमने क्या बात सीखी थी कि एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं, एडजेक्टिव को कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं। ऑनेस्ट को ऑनेस्ट, ऑनेस्ट नहीं करते, इंटेलिजेंट को इंटेलिजेंट्स नहीं करते, ठीक है ना। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो बेशक Noun अगर आपका एडजेक्टिव का काम कर रहा है और उसकी प्लूरल फॉर्म पॉसिबल है, लेकिन हम उसको प्लूरल कभी भी बनाएंगे नहीं। लेकिन हमने मेन Noun देखा था कि मेन Noun का आपके पास सिंगुलर भी हो सकता है और मेन Noun का अगर ज़रूरत है तो हम उसकी प्लूरल फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। मेन Noun की आपकी दोनों ही यूज़ हो सकती हैं, सिंगुलर भी और प्लूरल भी। लेकिन ये आप कब कर पाएंगे? जब वो काउंटेबल Noun होगा। ये ऑब्वियस सी बातें हो गई हैं, अब तक तो ये बातें हमें समझ में आ गई होंगी। और अगर अनकाउंटेबल Noun होगा तो सिंपल सीधी बात है कि हम उसको भी प्लूरल नहीं बना सकते, ठीक है। तो सबसे पहली हेडिंग बनाइए डेफिनेट यूनिट, और ये जो ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुकी हूँ, एक बार इनको लिख लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। क्या नोट डाउन? चलिए, तो अगर मैं बोल रही हूँ कि I have, I have वन रुपी या फिर रुपीज़। बताइए स्टूडेंट्स यहाँ क्या लगना चाहिए? आई हैव वन रुपी या फिर रुपीज़। अब यहाँ पे बात हो रही है वन की, तो मैं यहाँ क्या लगाऊंगी? रुपी लगाऊंगी, रुपीज़ तो यूज़ नहीं करूँगी। दैट मीन्स कि ये हमारा क्या हो गया? एडजेक्टिव, और ये हमारा क्या हो गया? Noun हो गया। सिंपल सीधी बात, ठीक है। अब ध्यान देना मैं क्या लिख रही हूँ, आई हैव वन रुपी या फिर रुपीज़ नोट या फिर notes. I have one rupee या फिर रुपीज़ नोट या फिर नोट्स। अब आ ही रहा है वन, तो दैट मीन्स कि क्या आएगा? रुपी आएगा, रुपीज़ तो आएगा नहीं। यहाँ तो हमें वन से ही समझ में आ जाता है, और यहाँ पे बात एक ही नोट की हो रही है तो नोट्स भी नहीं आएगा। One rupee notes, I have one rupee notes. Clear है? चलिए, तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपने नोट लगाया, अब ध्यान दो ये जो चीज़ है आपकी पूरी, ये किसका काम कर रही है? मॉडिफायर का काम कर रही है, ठीक है। ये किसका काम कर रही है? मॉडिफायर का। मैं कह रही हूँ कि मेरे पास नोट है, कैसा? एक रुपये का नोट है, एक रुपये का नोट है, बिल्कुल, तो बात सही है, हमने एक बार ये लेके चला। अब इसमें एक बार आपको दे रखा है नोट एंड नोट्स। मैं कह रही हूँ कि मेरे पास एक रुपये के नोट्स हैं, एक रुपए के नोट्स हैं, कितने भी हों चाहे मेरे पास, ठीक है, तो एक रुपए के नोट्स हैं, तो दैट मीन्स कि ये नोट्स भी हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, और नोट भी हो सकता है। एक बार मैंने इसको टिक किया है, एक बार मैंने इसको टिक किया है, ठीक है। तो दैट मीन्स कि अगर एक नोट है तो नोट लगा लेंगे, और अगर एक से ज़्यादा नोट है तो नोट्स लगा लेंगे। लेकिन यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि ये पूरा मिलके यहाँ पे हाइफन मिल जाता है आपको कई बार, तो ये पूरा मिलके किसका काम कर रहा है स्टूडेंट्स? मॉडिफायर का काम कर रहा है। ध्यान दो मैं क्या लिख रही हूँ, मैं लिख रही हूँ आई हैव टू रुपी या फिर रुपीज नोट या फिर नोट्स, रुपी, रुपीज, नोट या फिर नोट्स। तो हमें पता है, ये दिख रहा है मुझे, मेरे पास क्या है, दो रुपए का नोट है, मेरे पास क्या है, दो रुपए का नोट है, या फिर मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास दो रुपए के नोट्स हैं। तो अब ये चीज़ किसका काम कर रही है स्टूडेंट्स? एडजेक्टिव का काम कर रही है, मॉडिफायर का काम कर रही है, क्योंकि नोट्स हैं। मैं अगर मैं इसको हटा भी दूं तो भी मेरा सेंटेंस पूरा बन रहा है, I have note, I have notes, मेरे पास नोट है, मेरे पास नोट्स हैं। अब ये नोट कैसे हैं, किसके हैं, कितने के हैं, दो रुपए के। तो दैट मीन्स इसने किसका काम किया, एडजेक्टिव का। अब हमारे दिमाग में क्या आता है, टू आ रहा है तो यहाँ तो रुपीस होना चाहिए, लेकिन अभी अभी मैंने आपको क्या सिखाया कि एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं, तो एडजेक्टिव को कभी भी प्लूरल नहीं बनाएंगे और यहाँ पे क्या लगाएंगे, रुपी लगाएंगे। अगर हम इसको सिंगुलर लेके चल रहे हैं तो नोट सही हो जाएगा, नोट्स गलत हो जाएगा, और अगर हम इसको प्लूरल मान के चल रहे हैं तो वहाँ पे नोट नहीं लगाएंगे, नोट्स लगाएंगे। जब हमें कुछ भी गिवन नहीं है तो दैट मीन्स कि हम दोनों ही लेके चल पड़ेंगे, नोट भी और नोट्स भी। यही चीज़ मैं ऊपर में समझाना चाह रही थी। अगर आप एक ही इसमें लिखना चाहते हो तो एक ही में लिख लो, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना कि मैम ने क्या कर दिया। अगर एक लग, एक मान के चल रहे हैं तो एक नोट आ जाएगा, और अगर एक से ज़्यादा नोट्स मान के चल रहे हैं तो नोट्स आ जाएगा। वहाँ पे दोनों ही बातें सही हैं। इतना आपको समझ में आया तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, तो आई थिंक ये बात आपको इतनी समझ में आई। अब ध्यान देना मैं क्या कहना चाह रही हूँ। ये बात अगर हमें समझ में आई है तो दैट मीन्स कि हमें ये समझ में आ गया कि जब कोई भी Noun एडजेक्टिव का काम करता है तो हम उसे प्लूरल नहीं बनाएंगे, सिर्फ मेन Noun को ही क्या करेंगे, सिंगुलर या प्लूरल करेंगे। अब ध्यान दो मैं क्या लिख रही हूँ। मैं लिख रही हूँ I have five, I have five two rupee या फिर रुपीज नोट या फिर notes. I have five two rupee या फिर रुपीज़ नोट या फिर नोट्स। तो हमें दिख रहा है, मैं क्या, अगर मैं इसको हटा भी दूं, हमें दिख रहा है ये मॉडिफायर का काम कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है कि मेरे पास नोट्स हैं, कैसे, दो रुपए के, दो रुपए के नोट्स हैं। अब मेरे पास ये नोट्स कितने हैं, पाँच। अब मेरे पास ये नोट्स कितने हैं स्टूडेंट्स, पाँच। और अब मैंने ये नंबर दे दिया तो दैट मीन्स कि ये भी इस नोट नोट्स के लिए यूज़ हो रहा है और ये भी इस नोट नोट्स के लिए यूज़ हो रहा है। दैट मीन्स ये भी एडजेक्टिव का काम कर रहा है और ये जो फाइव है ये भी एडजेक्टिव का काम कर रहा है। लेकिन अब हमारे पास नंबर क्या गिवन है, एक से ज़्यादा नंबर गिवन है और एक से ज़्यादा नंबर गिवन है, तो अब हम सिर्फ नोट्स को टिक करेंगे, नोट को टिक नहीं करेंगे। इसकी बात खत्म हो गई यहाँ से, ठीक है। दूसरी बात, दो रुपए के नोट हैं तो दैट मीन्स दो, ये रुपए ही रहेगा, हम इसको रुपीज़ नहीं बनाएंगे क्योंकि एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं करते हैं, एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं करते हैं। तो इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, अगर आपको ये बात समझ में आई तो मुझे एक और सेंटेंस को सॉल्व करके बताइए। अगर मैं बोलूँ कि टू थाउजेंड या फिर थाउजेंड्स, टू थाउजेंड या फिर थाउजेंड, थाउजेंड्स स्टूडेंट या फिर students was were, was were there, was were there. I think अब आपको डेफिनेट का मीनिंग क्लियर है, क्योंकि टू थाउजेंड लिखा है तो मुझे पता है कि कितने हैं, दो हज़ार हैं। अगर मैंने दो रुपये लिखा है तो दैट मीन्स दो रुपये के हैं। अगर मैंने फाइव नोट्स लिखे हैं तो दैट मीन्स कितने हैं, पाँच नोट्स हैं। अगर मैं यहाँ पे लिख देती कि सेवरल नोट्स, ठीक है, इनफ नोट्स, दैट मीन्स हम उसमें नंबर नहीं बता सकते, इनडेफिनेट बन जाता। लेकिन डेफिनेट का मतलब क्या है कि हमें वहाँ पे एग्जैक्ट उसका नंबर पता है।
चलिए यहाँ पे बात करते हैं। तो अगर मैं बात करूँ 2000 स्टूडेंट या फिर स्टूडेंट्स, तो मुझे ये दिख रहा है कि ये जो नंबर है, ये जो नंबर है, ये किसका काम कर रहा है स्टूडेंट्स, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और ये नंबर मुझे प्लूरल दिख रहा है, तो दैट मीन्स कि यहाँ पे स्टूडेंट्स की बात होगी। अगर स्टूडेंट एक की बात होती तो हम वन लिख देते, सिंपल सीधी बात, ठीक है। लेकिन यहाँ पे नंबर बड़ा है हमारे पास 2000, तो दैट मीन्स कि 2000 स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट नहीं। अब बात आती है कि मुझे यहाँ थाउजेंड्स लगाना चाहिए या थाउजेंड। तो अब थाउजेंड अपने आप में Noun है, लेकिन ये काम किसका कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो यहाँ पे थाउजेंड्स की कोई भी गुंजाइश नहीं है, एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं। तो ये जो Noun है वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, मॉडिफायर का, इसलिए ये सिंगुलर रहेगा, प्लूरल को हम काट देंगे। अब एक से ज़्यादा स्टूडेंट्स तो हैं ही, तो यहाँ पे हम वर को टिक करेंगे, वॉज जो है वो यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो जब, जब हम बात करते हैं डेफिनेट यूनिट में, तो आपने जो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं वो स्टूडेंट्स इस तरीके से आपने सॉल्व करने हैं, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि क्वेश्चन जो है वो आपको इस तरीके से सॉल्व करने हैं। क्लियर है? ओके, चलिए एक दो एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह जाए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ज़रूर कि क्या चीज़ समझ में नहीं आई। चलिए, अगर आप अब ये सॉल्व कर पा रहे हैं तो दैट मीन्स कि आपको चीज़ें जो हैं वो क्लियर हैं। वीडियो को पॉज करके एक बार सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर मैं बोलूँ कि टू फाइव स्टार या फिर स्टार्स होटल या फिर होटल्स, होटल या फिर होटल्स, ठीक है। ऐसे ही मैं आपके सामने लिख रही हूँ अ फाइव स्टार या फिर स्टार्स होटल या फिर होटल्स, होटल या फिर होटल, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स बताइए मुझे two five star stars hotels. अब बात हो रही है दो होटल की, बात हो रही है दो होटल की, दैट मीन्स ये जो टू यूज़ हो रहा है वो किसके लिए यूज़ हो रहा है, मेन Noun के लिए। तो टू ही आ गया तो होटल तो आएगा नहीं, क्या लगाएंगे हम लोग, होटल्स को यूज़ करेंगे। दूसरी बात फाइव स्टार, अब दो होटल हैं वो कैसे हैं, फाइव स्टार होटल्स हैं, तो दैट मीन्स कि ये तो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, होटल की विशेषता बता रहा है, तो ये तो आपका क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, या मैं बोलूँ मॉडिफायर हो गया। और एडजेक्टिव को हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं, तो बेशक नंबर आगे फाइव आ रहा है लेकिन स्टार जो है वो स्टार ही रहेगा। नेक्स्ट की मैं बात करूँ अ फाइव स्टार होटल या होटल्स, एक होटल, ठीक है, दैट मीन्स ये जो ए आर्टिकल आ रहा है वो होटल के लिए आ रहा है, और ए ही आ गया तो होटल्स की कोई गुंजाइश नहीं है, हम क्या टिक करेंगे, होटल को टिक करेंगे। दूसरा वापस से ये किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का। होटल जो है वो कैसा है, फाइव स्टार है। एडजेक्टिव का अगर काम कर रहा है तो प्लूरल नहीं बनाएंगे हम इसको, तो यहाँ पे स्टार्स नहीं आएगा, सिंपल क्या आएगा आपके पास, स्टार आएगा। आई थिंक अब आपको चीज़ें जो हैं वो क्लियर हैं, ठीक है। तो जब हमारे पास खाली नंबर दे रखा है, उसके आगे एक Noun दे रखा है, तो कोई दिक्कत हमें है ही नहीं। अगर वन नंबर है, ए आर्टिकल है, तो हम सिंगुलर लगा देंगे, एक से ज़्यादा नंबर है दो तीन चार पाँच, तो हम उसको प्लूरल कर देंगे। लेकिन जब दो Noun एक साथ में आ रहे हैं तो वहाँ पे एक मॉडिफायर का काम करेगा और एक मेन Noun का काम करेगा, और जो मॉडिफायर का काम कर रहा होगा उसको हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाएंगे। एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम टाइप टू की बात करते हैं।
तो डेफिनेट यूनिट आपकी कंप्लीट हो जाती है। जितने भी पॉसिबल केसेस हैं वो मैंने आपको सारे समझा दिए हैं यहाँ पे। इसके बाद हेडिंग बनाएंगे type 2 and indefinite unit. Type 2 और indefinite unit, indefinite unit. Indefinite unit का मतलब क्या है स्टूडेंट्स कि जहाँ पे हमें एग्जैक्ट नंबर पता नहीं है, एग्जैक्ट नंबर पता नहीं है, उसे हम क्या बोल देंगे, इनडेफिनेट यूनिट। उसे हम क्या बोल देंगे, इनडेफिनेट यूनिट। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें इनडेफिनेट यूनिट की, तो हम यूँ कह देते हैं कि जब हम रैली वगैरह देखते हैं या भीड़ देखते हैं तो हम क्या कहते हैं, हजारों की संख्या में लोग थे, लाखों की संख्या में लोग थे। तो that means हमें ये तो पता है हजारों की संख्या में लोग थे, लेकिन हमें एग्जैक्ट नंबर नहीं पता कि वो हज़ार थे, दो हज़ार थे, तीन हज़ार थे, चार हज़ार थे, पाँच हज़ार थे, वो नंबर हमें नहीं पता है, एग्जैक्ट नंबर हमें नहीं पता है। एग्जैक्ट नंबर अगर हमें पता हो तो वो तो डेफिनेट यूनिट ही बन जाएगी, उसमें तो फिर हमें कोई दिक्कत है ही नहीं, वो तो कैसी यूनिट बन जाएगी आपकी, डेफिनेट यूनिट बन जाएगी। लेकिन इनडेफिनेट यूनिट कौन सी होगी आपकी, जहाँ पे हमें एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है। जैसे मैंने बोला हजारों की जन-, हजारों की संख्या में ये चीज़ थी, हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स थे, लाखों की संख्या में लोग थे, तो that means मुझे ये तो पता है कि वो हजारों में थे, या मुझे ये तो पता है कि वो लाखों में थे, लेकिन मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है कि वो कितने लाख थे या कितने हज़ार थे। तो उसे हम क्या कह देते हैं स्टूडेंट्स, इनडेफिनेट यूनिट कह देते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि इनडेफिनेट यूनिट जो है वो हमेशा ही कैसी रहती है आपकी, प्लूरल रहती है। इनडेफिनेट यूनिट जो है वो हमेशा ही कैसी रहेगी, ऑब्वियस सी बात है कि कैसी रहेगी, प्लूरल रहेगी। जैसे वहाँ हमने देखा था ना, मेन Noun को हम सिंगुलर बना सकते थे, प्लूरल बना सकते थे, तो जो इनडेफिनेट यूनिट है आपकी वो हमेशा ही कैसी रहती है, प्लूरल रहती है। सिंगुलर में यूज़ करते ही तो ये कैसी बन जाएगी, डेफिनेट ही बन जाएगी, क्योंकि जैसे हम इसको सिंगुलर में यूज़ करेंगे तो that means कि हमें वहाँ पे एग्जैक्ट नंबर पता होगा। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं, अगर मैं लिखूं थाउजेंड या फिर थाउजेंड्स, थाउजेंड या फिर थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट या फिर स्टूडेंट्स या फिर students was were there, was were there, thousands of student या फिर स्टूडेंट्स वॉज वर देयर। तो जो हमारा मेन Noun है वो तो प्लूरल ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर की तो कोई सेंस है ही नहीं, सिंगुलर होता तो हम वन ही लगा देते सीधा, ठीक है, या आर्टिकल ए ही लगा देते। अब हम क्या कह रहे हैं, हजारों की जनसंख्या में जो है स्टूडेंट्स वहाँ पे थे, तो स्टूडेंट्स ही आ गया, तो वर्ब भी हमारी कैसी होगी स्टूडेंट्स, प्लूरल होगी। अब बात आती है कि यहाँ थाउजेंड होना चाहिए या थाउजेंड्स होना चाहिए। तो जब मैं खाली थाउजेंड लिख रही हूँ तो क्या हमें पता लग रही है यहाँ पे वही मीनिंग है कि अज-, हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स थे, ठीक है, तो हजारों स्टूडेंट्स थे वहाँ पे। तो हमने अभी अभी देखा कि इनडेफिनेट यूनिट जो है वो हमेशा ही कैसी रहती है, प्लूरल रहती है। तो यहाँ पे थाउजेंड का कोई भी केस नहीं है, यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, thousands of students were there, thousands of students were there. तो ये जो इनडेफिनेट यूनिट है वो आपकी हमेशा ही कैसी रहेगी, सिंगुलर, सॉरी प्लूरल रहेगी। देखो मैं क्यों कह रही हूँ कि ये डेफिनेट बन जाएगी कि मान लो अगर मैंने इसको सिंगुलर में यूज़ किया थाउजेंड, तो दैट मीन्स कि मुझे इसके आगे कुछ ना कुछ एग्जैक्ट नंबर लगाना पड़ेगा। और मान लो मैंने बोल दिया टू थाउजेंड, मैंने बोल दिया टू थाउजेंड, तो मैं सीधा लिखूंगी टू थाउजेंड स्टूडेंट्स वर देयर, ठीक है, वहाँ पे दो हज़ार स्टूडेंट्स थे। तो दैट मीन्स कि ये देखो कैसा कैसा नंबर बन गया आपके पास, डेफिनेट यूनिट बन गई, क्योंकि मुझे पता है कि स्टूडेंट्स, टोटल स्टूडेंट्स कितने थे वहाँ पे, दो हज़ार स्टूडेंट्स थे। तो ये मेन नाउन का काम कर रहा है, ये एडजेक्टिव का मॉडिफायर का काम कर रहा है, तो मॉडिफायर हमेशा सिंगुलर में आता है। तो जैसे ही हम इसको सिंगुलर में यूज़ करते हैं तो ये डेफिनेट यूनिट का काम करने लग जाता है। तो ये बात आपको यहाँ पे समझने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो जब हम बात करते हैं इनडेफिनेट यूनिट की तो वो हमेशा ही कैसी रहती है, प्लूरल रहती है। ऐसे ही अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछूं, हंड्रेड ऑफ हंड्रेड या फिर हंड्रेड्स ऑफ हंड्रेड या फिर हंड्रेड्स ऑफ गर्ल या फिर girls were there, were there. अब हंड्रेड से आ गया तो गर्ल्स ही आएगा, ये तो प्लूरल ही रहेगा, सिंगुलर की कोई सेंस ही नहीं है हमारे पास। तो दैट मीन्स कि यहाँ पे अब हमें, मैंने हंड्रेड या हंड्रेड्स लिखा है, तो दैट मीन्स मैं इनडेफिनेट यूनिट की बात कर रही हूँ, ठीक है, हाँ इनडेफिनेट यूनिट की बात कर रही हूँ, तो यहाँ पे हमें क्या लगाना पड़ेगा, हंड्रेड्स यूज़ करना पड़ेगा, ना कि हंड्रेड को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक इनडेफिनेट यूनिट जो है वो आपको यहाँ पे क्लियर हो जाती है। चलिए चलिए, तो ये तो बात थी इनडेफिनेट इनडेफिनेट यूनिट में हमें एक ही इनडेफिनेट यूनिट गिवन थी, लेकिन कई बार हम ये बोलते हैं हजारों लाखों में लोग थे, हजारों लाखों में लोग थे, ऐसे बोल देते हैं ना। तो दैट मीन्स कि दो दो इंडेफिनेट यूनिट हमारे पास आ रही हैं, और दो दो इंडेफिनेट यूनिट अगर हमारे पास आ रही हैं तो उनको हम किस तरीके से लिखेंगे। तो इसमें एक नोट बना लेंगे, इसमें नोट बना के लिख लेंगे, नोट करके लिख लेंगे, एक नोट बना लेंगे छोटा सा, कि जब हमारे पास एक से ज़्यादा इंडेफिनेट यूनिट आ रही हैं, अगर हमारे पास एक से ज़्यादा इंडेफिनेट यूनिट आ रही हैं तो उनको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे। और इनडेफिनेट यूनिट है तो ध्यान रखना स्टूडेंट्स, वो ऑलवेज प्लूरल तो हमेशा ही रहेंगी, वो प्लूरल तो हमेशा ही रहेंगी, और इसमें आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इनडेफिनेट यूनिट एक सेंटेंस लिखिए, उससे आपको समझ में आएगा। जैसे कि मैं बोलना चाह रही हूँ थाउजेंड्स ऑफ, ये तो आपको समझ ही आ गया, ये प्लूरल ही रहेगा हमेशा, तो मैं अब सही लिख रही हूँ, thousands of lakhs of students were there, were there. अब उन्होंने बोला हजारों लाखों की संख्या में वहाँ लोग थे, हजारों लाखों की संख्या में वहाँ पे स्टूडेंट्स थे। तो दैट मीन्स कि अब ध्यान रखना, जब मैं बात कर रही हूँ एक से ज़्यादा इंडेफिनेट की, तो ये जो यूनिट लिखी जाएंगी वो हमेशा इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखी जाएंगी, इन इंक्रीजिंग ऑर्डर। बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। थाउजेंड और लाख में से बड़ा कौन सा है, लाख बड़ा है, तो दैट मीन्स जो छोटा है उससे हम लिखना शुरू करेंगे, उससे हम लिखना शुरू करेंगे। तो थाउजेंड्स ऑफ लैक्स ऑफ, ये भी इंडेफिनेट है, ये भी इंडेफिनेट है, तो प्लूरल रहेगी, प्लूरल रहेगी, इसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है जब एक से ज़्यादा इंडेफिनेट यूनिट हमारे पास आ रही है तो वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखी जाएगी, सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, तो ये हमेशा इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा जाएगा। ऐसे ही मैं अगर आपको बोल दूं hundreds of thousands of lakhs of students were there, तो दैट मीन्स हंड्रेड सबसे पहले लिखा जाएगा, थाउजेंड्स लिखा जाएगा, फिर लैक्स लिखा जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो नोट में आपको यही लिखना है कि इनडेफिनेट यूनिट जब हमारे पास एक से ज़्यादा आ रही हैं तो वो कैसी लिखी जाएंगी, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, लेकिन लिखी जाएंगी प्लूरल में ही, क्योंकि इनडेफिनेट यूनिट हमेशा ही आपकी किस में रहती है, प्लूरल में रहती है। इनडेफिनेट यूनिट आपकी हमेशा ही प्लूरल में ही रहती है। क्लियर स्टूडेंट्स? तो डेफिनेट और इनडेफिनेट में, डेफिनेट और इनडेफिनेट में डिफरेंस क्या है, डेफिनेट वर्सेस इनडेफिनेट यूनिट में, वो मैंने आपको बता ही दिया है कि जब हम इनडेफिनेट के आगे कोई नंबर लगा देते हैं तो वो तो डेफिनेट ही बन जाता है, वहाँ पे ऑफ की कोई सेंस नहीं आती, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने समझाया था, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। तो डेफिनेट और इनडेफिनेट में आपको डिफरेंस पता लग गया है। जब हम इनडेफिनेट के आगे कोई एग्जैक्ट नंबर लिख देते हैं तो वो किस में चेंज हो जाता है, डेफिनेट में चेंज हो जाता है, और डेफिनेट में चेंज हो जाता है तो दैट मीन्स हम उस पर एस या ई एस नहीं लगा सकते और ऑफ को भी वहाँ लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम टाइप नंबर थ्री की बात करते हैं। तो आई थिंक ये आपने नोट कर लिया होगा। इसके आगे नेक्स्ट टाइप नंबर थ्री लिखेंगे, टाइप नंबर थ्री लिखेंगे। यहाँ तक कोई डाउट आ रहा हो स्टूडेंट्स तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ज़रूर, ठीक है। कहीं से आपके पास कोई सेंटेंस है आपको नहीं समझ में आ रहा तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के छोड़ सकते हैं, आपको उसका जो रिप्लाई है वो मिल जाएगा, ठीक है, उसका आंसर जो है आपको वो मिल जाएगा। टाइप नंबर थ्री लिखेंगे, टाइप नंबर थ्री लिखेंगे arbitrary unit, arbitrary unit, arbitrary unit. Arbitrary unit क्या होती हैं कि जिन्हें सिर्फ मान लिया गया है, जिन्हें सिर्फ मान लिया गया है, ऐसे यूनिट जिन्हें सिर्फ मान लिया गया है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि हमारे घर में चीनी ख़त्म हो जाती है, हमारे घर में चीनी ख़त्म हो जाती है तो हम पड़ोस से मांगने जाते हैं कि ना हमें चीनी दे दो, तो हम क्या करते हैं, एक कटोरी ले जाते हैं कि एक कटोरी जो हम क्या कहते हैं जाके कि एक कटोरी चीनी दे दो। हम क्या करते हैं कि हाँ कि अगली बार मैं जब आपको वापस करने आऊँगा तो इसी कटोरी में वापस करने आ जाऊँगा। दैट मीन्स कि हमने उसकी कोई मेजरमेंट नहीं रखी, कुछ भी नहीं, सिर्फ हमने उस कटोरी को ही क्या मान लिया, एक यूनिट मान लिया कि मुझे इतनी चीनी दे दो, जब मेरी चीनी आएगी तो वापस मैं इसी कटोरी में भर के आपको वापस कर जाऊँगा, ठीक है। ऐसे ही कई बार हम करते हैं कि हमारे घर में दूध खत्म हो जाता है तो एक गिलास लेके चले जाते हैं हम कि एक गिलास दूध दे दो हमें, तो दैट मीन्स कि जब हम, हम दूध लेके आते हैं तो वापस से उसी गिलास में उनको दूध जो है वो वापस करके आ जाते हैं। तो उस ग्लास को ही हमने क्या मान लिया, एक यूनिट मान लिया। उसी को क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स, आर्बिट्रेरी यूनिट कहा जाता है, जिनको हम सिर्फ क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं। तो बाइलिंगुअल में ही लिख लेना, जिनको मान लेते हैं, जिनको मान लेते हैं, ठीक है। तो ये यूनिट कैसी होती है, जिनको हमने सिर्फ मान लिया, एग्जैक्टली ये कोई यूनिट होती नहीं है, एग्जैक्टली ये कोई यूनिट होती नहीं है, ठीक है। <coughs> तो आर्बिट्रेरी यूनिट की अगर हम बात करें सिंगुलर की या फिर प्लूरल की, आर्बिट्रेरी यूनिट की अगर हम बात करें सिंगुलर की या फिर प्लूरल की, तो ध्यान रखना स्टूडेंट्स, ये सेंटेंस के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम यूज़ करेंगे। According to concept of, according to concept of a sentence. Sentence में उसमें सिंगुलर की रिक्वायरमेंट है या सेंटेंस में प्लूरल की रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से हम इसकी सिंगुलर या फिर प्लूरल जो है वो बना देंगे, ठीक है। सिंगुलर या फिर इसका जो है प्लूरल हम बना देंगे। क्लियर है सभी को? तो आर्बिट्ररी अगर हम बात करें इसकी, तो जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं हैंडफुल, हैंडफुल, ठीक है, या फिर हम इसको थोड़ा सा ऐसे लिख लेते हैं, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। अगर मैं बोलूं हैंडफुल का मतलब क्या है, मुट्ठी भर। हैंडफुल का मतलब क्या है, मुट्ठी भर, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूं स्पूनफुल, ऐसे ही अगर मैं बोलूं बाउलफुल, बाउलफुल मीन्स कटोरी भर, ठीक है। तो इनके आगे आपको क्या लगा हुआ मिलता है स्टूडेंट्स, फुल लगा हुआ मिलता है। हैंडफुल, स्पूनफुल, बाउलफुल, माउथफुल, ठीक है, कि मुंह भरा हुआ है हमारा, that is mouthful. कुछ भी आप यहाँ से वर्ड जो है वो बना सकते हैं, ठीक है। तो that means कि एक मुट्ठी भर दे दो, एक चम्मच भर के दे दो, एक कटोरी भर के दे दो, एक मुंह भरा हुआ है हमारा, ठीक है, वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो अगर हम बात करें इनके सिंगुलर या फिर प्लूरल की, तो सिंगुलर क्या बनेगा, हैंडफुल, ऐसे ही क्या बनेगा स्पूनफुल, ऐसे ही क्या बनेगा बाउलफुल, और ऐसे ही क्या बनेगा हमारे पास माउथफुल। अब बात आती है कि ये तो हो गए इसके सिंगुलर, लेकिन हमें क्या यूज़ करनी है, इनकी प्लूरल फॉर्म यूज़ करनी है। तो ध्यान दो स्टूडेंट्स, एक मैं लिख रही हूँ हैंड्सफुल और एक मैं लिख रही हूँ हैंडफुल्स, ठीक है। एक मैं लिख रही हूँ स्पून, स्पून्सफुल और एक लिख रही हूँ स्पून फुल्स। एक लिख रही हूँ मैं बाउल, बाउल्स फुल और एक लिख रही हूँ बाउल फुल्स। ऐसे ही नोट करना है जैसे मैं आपको करवा रही हूँ, ये नहीं है कि आपने सीधा इनका प्लूरल लिख देना है, ठीक है, क्योंकि जैसे मैंने आपको दो दो दो, दो ऑप्शंस दिए हैं, ऐसे ही दो दो ऑप्शंस बना के उसमें से फिर हम एक को काट देंगे कॉन्सेप्ट को समझ के, कॉन्सेप्ट को समझ के। चलिए स्टूडेंट्स, तो अब हमें क्या करना है, इनका प्लूरल फॉर्म बनानी है। That means कि ये कैसी फॉर्म हुई सिंगुलर, ये कैसी फॉर्म हुई सिंगुलर, और ये कैसी फॉर्म हुई प्लूरल फॉर्म हुई। तो इन दोनों में से आएगी कौन सी। अब ध्यान से सुनना एग्जाम्पल के थ्रू कि मान लो हम किसी के घर में गए हुए हैं, एज अ गेस्ट हम लोग गए हैं, तो हमें वहाँ पे चाय ऑर्डर की जाती है, ठीक है।
चाय दी जाती है हमें तो हम वो बुरे प्रॉपर उसी तरीके से आती है जैसे high level society, high society के लोग जैसे चाय पीते हैं कि दूध अलग आता है, चीनी अलग आती है और जो पत्ती उबली हुई होती है वो अलग से आती है, ठीक है। तो हमारे सामने चाय बना रहे हैं, चाय बना रहे हैं तो हम कहते हैं कि कितने चम्मच, कितने चम्मच चीनी लोगे आप, दो चम्मच चीनी लोगे, चार चम्मच चीनी लोगे, ठीक है। तो ऐसे कहते हैं ना, हाँ सिर्फ दो ही चम्मच चीनी। ध्यान दो स्टूडेंट्स, उन्होंने कहा कि कितनी चम्मच चीनी लोगे, तो अब ध्यान से सुनना मैं क्या कह रही हूँ। चम्मच एक ही, चम्मच एक ही और चीनी दो बार, चम्मच एक ही लेकिन चीनी कितनी बार, दो बार। दैट मीन्स कि हैंड है, स्पून है, बाउल है, माउथ है, इनको तो हमने क्या कहा, ये तो एक ही, चम्मच तो एक ही, चम्मच तो एक ही और चीनी दो बार, चम्मच एक ही, कितने चम्मच नहीं, उन्होंने कहा कितने चम्मच चीनी लोगे, तो हमने क्या कहा, चम्मच तो एक ही लेकिन चीनी जो है वो कितनी बार, दो बार, चीनी जो है वो तीन बार। तो एक ही चम्मच से उन्होंने कितनी बार डाला उसको, दो बार डाला, उसने तीन बार डाला, चार बार डाला, तो वही चीज़ है। तो दैट मीन्स कि हम हैंड्स को प्लूरल नहीं कर रहे हैं, स्पून को प्लूरल नहीं कर रहे हैं, बाउल को प्लूरल नहीं कर रहे हैं, माउथ को प्लूरल नहीं कर रहे हैं। समझ में आई बात? तो दैट मीन्स कि करेक्ट प्लूरल फॉर्म इनकी क्या होगी, ये करेक्ट प्लूरल फॉर्म क्या होगी, handfuls, spoon, spoonfuls, bowlfuls and mouthfuls. तो ये इनके जो है वो प्लूरल फॉर्म बनेगी। और हम बुक्स वगैरह में ये डायरेक्ट लिख के दे दी जाती हैं हमें, और फिर हमें इनका क्या करना पड़ता है स्टूडेंट्स, रट्टा लगाना पड़ता है कि इनको हम अब कैसे याद करेंगे, ठीक है। तो इनको फिर हम कैसे याद करते हैं, सीधा रटते हैं कि हैंडफुल को क्या लिखेंगे, हैंडफुल्स, स्पूनफुल को क्या लिखेंगे, स्पूनफुल्स। लेकिन आई थिंक आज आपको ये चीज़ क्लियर हो गई है कि ऐसा हम क्यों करते हैं, इनकी प्लूरल फॉर्म ये क्यों बनती है, ये क्यों नहीं बनती। क्लियर हुई? क्योंकि चम्मच एक ही रहती है, उसी से हम चीनी चाहे तीन बार डालें, चार बार डालें, पांच बार डालें, डजेंट मैटर, ठीक है ना। तो ये इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है, ये इसके पीछे का लॉजिक होता है, ठीक है। चलिए कुछ सेंटेंसेस को देखते हैं हम, कुछ सेंटेंसेस को देखते हैं, वो सॉल्व करने की कोशिश करो कि वहाँ पे सिंगुलर फॉर्म आनी चाहिए या फिर प्लूरल फॉर्म आनी चाहिए। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ में आ गई है कि कैसे हम इनको सिंगुलर या फिर प्लूरल करते हैं, कैसे हम इनको सिंगुलर या फिर प्लूरल करेंगे। चलिए स्टूडेंट देखिए सेंटेंसेस को। अगर हम यहाँ पे बात करें वन बाउल फुल या फिर bowl fulls milk is required, तो अगर हम यहाँ पे ध्यान दें तो ये जो वन बाउल फुल या फिर बाउल फुल्स है, ये किसका काम कर रहा है, मॉडिफायर का काम कर रहा है, ठीक है। डेफिनेट या इनडेफिनेट वो एज इट इज़ रहेगी आर्बिट्रेरी यूनिट के साथ, जैसे हमने डेफिनेट सिखाया या इनडेफिनेट। तो मैंने इसके आगे एक नंबर लगाया है, डेफिनेट नंबर लगाया है, तो दैट मीन्स ये कैसी यूनिट कहलाएगी आपकी, डेफिनेट तो कहलाएगी लेकिन किसमें, आर्बिट्रेरी में। तो मिल्क जो है वो हमारा मेन Noun है, तो इस ये तो जो है किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है, और एडजेक्टिव का काम कर रहा है। वैसे भी नंबर हमारे पास क्या है, एक नंबर है, तो यहाँ पे हमारे पास बाउलफुल्स नहीं आएगा, बाउलफुल को हम टिक करेंगे।
नेक्स्ट सेंटेंस की अगर मैं बात करूँ, वन हैंडफुल या फिर handful, handfuls student, students were there. अब हम कहते हैं ना कई बार कि मुट्ठी भर लोग थे वहाँ पे, एक मुट्ठी लोग थे, दैट मीन्स कि बहुत ही कम मात्रा में थे। तो यहाँ पे वन लगा है, वापस से ये किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है, मॉडिफायर का काम कर रहा है, तो प्लूरल की कोई सेंस नहीं है, चाहे यहाँ पे मैं टू लगा दूँ तब भी ये हैंडफुल ही रहेगा, हैंडफुल्स नहीं बनेगा क्योंकि एडजेक्टिव का काम कर रहा है और एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और आगे तो स्टूडेंट्स ऑब्वियसली आएगा, स्टूडेंट तो आएगा नहीं क्योंकि अगर एक स्टूडेंट होता तो एक ही लगा देते हम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, handful of students were there. अब इसके आगे कोई भी नंबर आपको गिवन नहीं है तो दैट मीन्स यहाँ इनडेफिनेट की बात हो रही है और इनडेफिनेट आर्बिट्रेरी यूनिट, इनडेफिनेट के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि इनडेफिनेट जो है वो आपकी हमेशा ही प्लूरल रहती है, ऑलवेज प्लूरल रहती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, handfuls of students were there, that means कि मुट्ठी भर लोग वहाँ पे थे, मुट्ठी भर स्टूडेंट्स वहाँ पर थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से जो है वो समझनी है। ओके, तो आई थिंक आपको तीनों टाइप जो हैं वो समझ में आ गए हैं यूनिट के। तो Noun यूनिट टॉपिक जो है आपका वो भी मेरी तरफ से कंप्लीट हो जाता है। कोई भी चीज़ आपको ना समझ में आए तो कमेंट करके मुझे बताएंगे ज़रूर, पूछेंगे ज़रूर कि आपको क्या चीज़ समझ में नहीं आई है, ठीक है। और अगर चीज़ें आपको समझ में आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब ना किया हो वो चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। ये फ्री क्लासेस आपको ऐसे ही मिलती रहेंगी हर टॉपिक की, और हर टॉपिक में आपको इतने ही डिटेल में, इतने ही बेसिक से इस एडवांस लेवल तक की चीज़ें मैं आपको कराने वाली हूँ। तो स्टूडेंट्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि वो भी इस चीज़ों का बेनिफिट जो है वो उठा सकें। बाकी नए Noun के नए टॉपिक की बात हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you class.